Violence, violence, violence. I don't like it. I avoid, but violence likes me. I can't avoid. वैसे चैप्टर वन में रॉकी भाई स्कूल तो गए नहीं थे, तो इतनी अच्छी इंग्लिश बोलना उन्होंने सीखा कहां से? लगता है चैप्टर टू में इंग्लिश की कोचिंग ली होगी उन्होंने। सॉरी भाई आगे कर। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी एक और नई वीडियो में। कैसे हैं आप? तो दोस्तों फाइनली फाइनली वो घड़ी आ चुकी है जिसका बरसों से था मुझे इंतजार। इवन मुझे ही नहीं, पूरे इंडिया को था जिसका बरसों से इंतजार। वो घड़ी KGF chapter 2 के ट्रेलर के रूप में आ चुकी है। और दोस्तों इस ट्रेलर को देखने के बाद मैं इस मूवी के मेकर से सिर्फ एक ही बात कहना चाहता हूं कि सर जी, आपने जो इस मूवी के लिए अट्ठारह साल से ऊपर की एज की कंडीशन रखी है वो एकदम सही रखी है, क्योंकि जिस तरह की ब्रुटैलिटी आपने इस ट्रेलर के अंदर ही दिखाई हुई है, वो ब्रुटैलिटी अगर थिएटर में चली ना तो भाई साहब उस ब्रुटैलिटी को देख के तो एक बड़ा ही सहम जाएगा, बच्चों की तो दूर की बात है। क्योंकि दोस्तों इन्होंने इस ट्रेलर के अंदर क्या विजुअल्स दिखाए हुए हैं, क्या फाइटिंग सीन्स दिखाए हुए हैं, भाई साहब मेरा मन ये सब देख के एकदम नाचना ही शुरू कर दिया कि मैंने सोचा कि यार हटाओ ये सब, मुझे तो मूवी देखनी है अभी के अभी। और दोस्तों जब मैं इस ट्रेलर को देख रहा था ना, और जब संजय दत्त का डायलॉग आया तो भाई साहब मुझे तो पहचान में ही नहीं आ रहा था कि यार आखिरकार ये आवाज है किसकी। तब मेरे दिमाग में क्लिक करा कि यार इन्होंने तो संजय दत्त का वॉइस मॉड्यूलेशन कर दिया है। वॉइस मॉड्यूलेशन मतलब जो बंदे की रियल वॉइस होती है उसे या तो बहुत ही ज्यादा हैवी कर देना थोड़े बहुत चेंजेस करके, या बहुत ही ज्यादा लाइट कर देना। मीन्स जैसा करेक्टर है, करेक्टर के अकॉर्डिंग ही वॉइस को इस तरह से चेंज कर देना कि भाई साहब करेक्टर और भी ज्यादा निखर कर आए। और इन्होंने इस मूवी में भी संजय दत्त का वॉइस मॉड्यूलेशन कर दिया है। और भाई साहब इन्होंने संजय दत्त की जिस हिसाब से वॉइस बनाई है ना, उससे तो यही पता चल रहा है कि संजय दत्त का जो लुक है वो देखने में भी खतरनाक है, और जब वो अपना डायलॉग बोलेगा तो भाई साहब सुनने में भी उनका करेक्टर एकदम खतरनाक ही आएगा। मतलब एकदम टोटली राक्षसों वाला कैरेक्टर बनाया है इन्होंने संजय दत्त का। और दोस्तों संजू बाबा के इस अधीरा कैरेक्टर पर केजीएफ के मेकर्स की इस तरह की क्रिएटिविटी को देखकर मैं साफ साफ कह सकता हूं कि यार इस KGF chapter 2 मूवी में और भी बहुत बड़े बड़े धमाके होने वाले हैं। और दोस्तों इस ट्रेलर में हमको हमारी टिप टिप बरसा पानी रवीना टंडन जी का भी लुक दिखाया गया है, जो कि इस मूवी में प्राइम मिनिस्टर रमिका सेन का रोल निभा रही हैं। और दोस्तों उनका भी क्या लुक निकल कर आ रहा है इस ट्रेलर के अंदर, देख के मजा आ गया यार। लेकिन दोस्तों जब वो कहती है ना इस ट्रेलर के अंदर, इस बार तो घुस के मारेंगे भाई साहब, ये डायलॉग सुन के तो एकदम ऐसी फील आती है कि यार इस KGF chapter 2 मूवी के अंदर बहुत ही भयंकर युद्ध होने वाला है। लेकिन दोस्तों इस ट्रेलर की एक चीज मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई, और वो है रॉकी भाई की एंट्री। क्योंकि दोस्तों मैं सुबह से यही एक्सपेक्टेशंस लगा के बैठा हुआ था कि इस ट्रेलर में रॉकी भाई की ऐसी एंट्री दिखाई जाएगी, ऐसी एंट्री दिखाई जाएगी कि सारे लोग धुआं धुआं हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों इन्होंने क्या करा, रॉकी भाई की एक सिंपल सी एंट्री दिखा दी, वायलेंस वायलेंस वायलेंस। अबे रॉकी मॉन्स्टर है मॉन्स्टर, कोई मजनू नहीं है जिसे तुम वायलेंस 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 करा रहे हो। इसकी एंट्री तो ऐसे होनी चाहिए थी कि भाई साहब पूरा यूट्यूब हिल जाता, लेकिन उन्होंने क्या करा, एकदम सिंपल सी एंट्री दिखाई है। क्योंकि दोस्तों मैं एक्सपेक्टेशंस लगा के बैठा हुआ था, इन्होंने जैसी एंट्री दिखाई थी KGF chapter 2 के टीजर में, भाई साहब मैं वैसी ही और भी भयंकर एंट्री चाहता था KGF chapter 2 के ट्रेलर में, लेकिन उन्होंने क्या करा भाई साहब एकदम सिंपल सी एंट्री दिखा दी। अगर मेरे भाई आपके पास रॉकी की कोई और एंट्री नहीं थी, कोई और इंट्रोडक्शन सीन नहीं था, तो आपको वो वाला जो इंट्रोडक्शन सीन है, वो वाली जो एंट्री है जो आपने KGF chapter 2 के टीजर में दिखाई है, आपको उसमें नहीं दिखानी चाहिए थी। वो एंट्री भाई साहब ट्रेलर के लिए बचा के रखनी चाहिए थी, उसमें कुछ और दिखा देते। लेकिन यार इन्होंने यहाँ पे मुझे बहुत ही ज्यादा डिससेटिस्फाइड कर दिया। पर दोस्तों रॉकी का एक एंट्री सीन ना होने पर इस ट्रेलर का कुछ बिगड़ नहीं जाता, क्योंकि गैंग लेकर आने वाले होते हैं गैंगस्टर्स, पर वो अकेला आता था मॉन्स्टर। कुछ लॉजिक नहीं बैठा ना। और दोस्तों मुझे इस मूवी के मेकर्स की एक चीज बहुत ही बढ़िया कमाल की लगी कि इन्होंने इस मूवी का जो ये ट्रेलर है इसमें ज्यादा प्लॉट्स को ना रिवील करते हुए जिस हिसाब से इन्होंने इस ट्रेलर का डेवलपमेंट किया है ना, वो तो कमाल है ही। लेकिन दोस्तों कहीं ना कहीं ये ट्रेलर सिर्फ और सिर्फ एक्शन सीक्वेंसेस का ही बन के रह गया, क्योंकि दोस्तों इन्होंने इस ट्रेलर की जो स्टार्टिंग है वो तो बहुत ही कमाल की करी है। और दोस्तों ऐसी स्टार्टिंग देख के मुझे कहीं ना कहीं लग रहा था कि यार ये ट्रेलर मुझे रुलाएगा भी, हैरान भी करेगा, मेरे गूजबम्स भी खड़े करेगा। इस ट्रेलर को देख के मेरे गूजबम्स भी खड़े हुए, मैं हैरान भी हुआ, लेकिन दोस्तों मैं रोया नहीं, मेरे मन में इमोशंस नहीं जागे, क्योंकि दोस्तों इस मूवी का जो मेन प्लॉट है ना वो है माँ और बेटे की बॉन्डिंग, और जिस बॉन्डिंग को इन्होंने KGF chapter 2 के टीजर के एंड में दिखाया था, that promise will be kept, वैसे ही बॉन्डिंग मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि ये लोग इस KGF chapter 2 के ट्रेलर में भी दिखाएंगे। लेकिन दोस्तों इन्होंने माँ और बेटे की बॉन्डिंग को इस ट्रेलर में बिल्कुल भी नहीं दिखाया, जिसे मैं बहुत ही ज्यादा मिस कर रहा था। और दोस्तों अगर वो थोड़ी सी भी बॉन्डिंग इस ट्रेलर में दिखा देते ना तो भाई साहब ये ट्रेलर लोगों के दिल से आत्मा खींच लेता यार। लेकिन दोस्तों फिर भी इस ट्रेलर में दिखाए गए वीएफएक्स, विजुअल्स, रॉकी भाई का लुक, संजय दत्त ए के ए अधीरा का भयंकर डेंजरस लुक, और दोस्तों जिस तरह की ब्रूटैलिटी इस ट्रेलर के अंदर शो करी गई है ना भाई साहब, इन सारी चीजों को देख के साफ साफ पता चलता है कि लोग 14 अप्रैल से थिएटर्स में उछलना शुरू कर देंगे। और दोस्तों इस ट्रेलर में देख के पता चल रहा है कि इन्होंने इस मूवी के लिए कितने बढ़िया सेट डिजाइन करे हुए हैं, भाई साहब देख के मजा ही आ गया यार। लेकिन दोस्तों एक सेट डिजाइन जो मेरे माइंड में खटक रहा है इस ट्रेलर को देख के, आपने भी देखा होगा जो केजीएफ के बीच में एक नया महल बना हुआ था, भाई वो केजीएफ चैप्टर 1 में नहीं था। दैट मींस रॉकी भाई ने केजीएफ में अपना एम्पायर बहुत ही बड़ा कर लिया और वो महल उन्हीं का होगा। पर दोस्तों मैं तो ये देख के हैरान हूं, क्या रॉकी भाई का एम्पायर इस KGF chapter 2 में इतना बड़ा हो गया कि देश की प्राइम मिनिस्टर तक को उनके एम्पायर को खत्म करने के लिए एयरफोर्स को भेजना पड़ा। क्योंकि दोस्तों आपने KGF Chapter 2 के ट्रेलर के एंड में देखा ही होगा कि एयरफोर्स के प्लेन जा रहे हैं और बम गोले दाग रहे हैं, और वो बम गोले किस पे दाग रहे होंगे? रॉकी भाई के केजीएफ वाले एम्पायर पर। दैट मीन्स बहुत ही भयंकर कमाल होने वाला है इस मूवी के अंदर। तो दोस्तों ओवरऑल यश का डेडली लुक, यश की डेडलीनेस, संजय दत्त का डेडली लुक, रमिका सेन की हट और कुछ ऐसे अननोन विलेंस जो इस मूवी में एक क्रूशियल रोल निभाने वाले हैं और जिनके बारे में हमें अभी तक नहीं पता। तो दोस्तों मैं तो आपसे यही कह रहा हूं कि भाई साहब 14 अप्रैल को थिएटर्स में तांडव होने वाला है और भाई साहब जैसे ही इस मूवी की एडवांस बुकिंग शुरू होगी ना, मैं तो सबसे पहले फर्स्ट डे फर्स्ट शो की टिकट बुक कराऊंगा, अगर टिकटें सस्ती हुई तो। वैसे कराऊंगा ही क्योंकि आपके लिए रिव्यू भी तो लाना है। तो दोस्तों ये था मेरा ट्रेलर रिएक्शन इस KGF Chapter 2 का, एंड आई होप आपको मेरा ये छोटा सा ज्ञान पेलो वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है उसको ऑल पे रखें, क्योंकि जैसे ही मैं कोई बढ़िया वीडियो डालूं उसको नोटिफिकेशन सीधा आप ही के पास तो जाए। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, बाय।